अजी नमस्कार जी मैडम नमस्कार सुलेमान दी से बात कराओ जी जी आदावर साब बताईए क्या सवाल है आदाव जी आदाव जी आदाव हमारी आप से एक अरदास है कि ये हर जिले में ये दुआई जो आपके बैद हैं ये हर जिले में इनकी दुकाने खुल जाएं तो हमें सुईद्धा ज्यादा मिल जाएगी ठीके ठीके और कोई सवाल भी आपका क्या जी कोई सवाल तो जी सवाल मिल जाते हैं जी सारे जी का प्रोग्राम मैं हर रोज देखता हूं जी और एक कापी लगा एक कापी लगा यूई है जी उस कापी मैं सारे नुके में वो एड़ करता हूं जी बहुत धन्यवाद बहुत होसला अवजाई आपकी आपने की हमारी और वाकई ऐसे लोग कम नहीं है जो बहुत अच्छे शर इतना बाटो उतना बाटता है बाकी सब चीजे बाटो तो घटती है पैसे बाटने लगो घटने लगे लेकिन ये विद्या अजीब गरीब चीज है कि चितनी बाटो आज मेरे पास थी फिर आप तक पहुंच गई आप इससे आगे बढ़ाएंगे कापी लिखते हैं आप मे साथ करोड़ों लोग हो गए आप जैसे अब मुझे परवा नहीं कि अगर मैं रहूं या ना रहूं आदमी की जिन्दे कुछ पता नहीं है लेकिन मेरे बाट भी आप लोगी इस कारे को सरकुशल चला सकेंगे मुझे बहुत अच्छा लगा आप से बात करके अच्छा है कि हर जगा भेज़ दो दोरसल कुछ दिन बाद ना लोग नकली दवाएं देने लगते हैं तो हम भी कोशिश करते हैं लोग असली दवा जान लें समझ लें कैसी होती हैं साहे तर चीज़े हम शकल होती हैं जड़ी बूटियां और उसका लोग जो मुनाफ़क हो लोग है फाइदा उठा लेते हैं इसलिए हम बार बार कहते हैं कैसी होती है जायका कैसे होता है वगेरा वगेरा और आप जैसे लोग अगर समालेंगे इस काम को तो जरूर लोगों को फाइदा होगा और असली चीज़ लोग समझ पाएंगे